हाई अब्रिवान वेल्कम बैक टो मैं चैनल है ओप यौल आ डूइंग गूट आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक फेशिल शेयर करूंगी जिसका रजल्ट और इंस्टेंट आपको मिलेगा अगर आप कोई पर्टी फंक्शन में जा रहे हो तो आप इस फेशिल को ज जरूर देखिएगा कि मैं ये फेशिल को त्री स्टेप्स में करूंगी तो आपने भी फालो करना है एन आप इस फेशिल को वीक में वन टाइम भी ट्राय कर सकते हो ताके आपकी स्किन जोए काफी अच्छे से ग्लोई फेर एंड ब्राइट रहे तो चलिए स्टार्ट करते भी चीज एट नहीं करूंगी जस्ट यही क्लेंजिंग का वर्क करेगा आपको लेना है एक कोई भी कॉटन पैड या कॉटन इसकी हेल्प से आप आपकी पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कर लें यहाँ पर मैं अपने हैंड पर बता रहे हूं आप सेम प्रोसीजर से आपकी फेस पर जो भी डर्ट हो जो भी आपकी फेस पर मैल वगरा हो यह बहुत ही इसली उतार देता है एकदम से क्लीन कर देता है क्यूंकि मिल्क में होता है लैक्टिक आसीड जिसकी वज़े से यह स्कीन वाइटिनिंग प्रोपरटी होते हैं जो आपके स्कीन को वाइटन करने भी भी हल्प करता है इसे यह आपके स्कीन के जो भी डर्ट पोल्यूशन होता है उसे डीपली क्लीन करने में हल्प करता है जैसे कि आप देख सकते हो काफी अच्छे से यहाँ पर जो है हम इसे क्लीन करेंगे जो भी डर्ट होगा यह इस से कॉटन पैट से कॉटन पैट में आ जाएगा तो first step cleansing जो हो गया है तो चलिए second step आता है scrubbing का इसके लिए आपने लेना है sugar यानि कि चीनी जो कि सभी के पास available रहती ही है और इसमें आपको add करना है कुछ drops lemon के यानि कि lemon juice आपको इसमें add करना है ये बहुत ही अच्छा scrubber का काम करेगा so cleansing के बाद आप इससे अपने face पर हलकी हातों से ज़्यादा weight ना दालते हुए light light hand से इस तरह से scrub करें circular motion में जिस तरह से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ इससे क्या होगा जो भी आपके black heads white heads होंगे वो दूर हो जाएंगे scrubbing करने से तो week में two times आपने scrubbing को जरूर करना है तो three to four minutes आप scrub करें time देकर and चीनी जो है scrubbing का scrubber का काम करती है इसके जो दाने होते है वो बहुत ही अच्छी तरह से आपके black head wet heads को दूर करने में help करती है and lemon आपको मालूम है lemon में vitamin C भरपूर मात्रा में होता है जो के आपके skin whitening के लिए बहुत ही अच्छा vitamin होता है bleaching properties होते है जो के एक bleach का काम करता है lemon तो ये दोनों चीज़े आपके skin के लिए बहुत ही ज़्यादा helpful होते है तो 3-4 minutes के लिए आप इसे अच्छे से scrub कर ले दिन थंडे पानी से wash कर ले so जैसे के आप देख सकते हो two step में ही काफी अच्छे से clean लग रहा है मेरा hand अगर आप इसे face पर use करोगे तो आपको भी same result मिलेगा तो जरूर ट्राइ कीज़ेगा third and last step हमारा आता है face pack तो चलिए face pack बनाते हैं इसके लिए भी है सारे ही चीज़े आपके घर पर available रहते ही हैं क्योंकि हम लेंगे गेहूं का आटा याने के wheat flour इसमें आपको add करना है थोड़ा सा one to two drops उतना lemon juice इसे आप simply mix कर ले raw milk के साथ जितना आपको चाहिए paste pack बनाने के लिए तो आप ज़्यादा quantity में बना कर face पर neck पर भी से try कर सकते हो पूरा face, neck, hands पर भी तो थोड़ा सा milk में और इसमें add कर दूँगी ताकि एक अच्छा सा pack हमारा ready हो जाए so natural ingredients की help से हम बहुत ही अच्छा सा facial करेंगे जिसका result आपको instantly मिलेगा तो जो हमने scrub किया था उसके बाद हम simply इस pack को apply कर लेंगे like this और इसे आपने छोड़ना है 10 to 15 minute के लिए then उसके बाद आप face को wash कर ले so जैसे के आपने देखा ये 3 steps करने के पाद instantly आपको result दिखेगा है we can see the difference between both my hands clearly तो आप भी इस 3 step facial को जरूर ट्राइक कीजिएगा घर में आपको बहुत ही amazingly result मिलेंगे वीडियो कैसी लगी बताएगा जरूर comment section में अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी helpful लगी तो please give this video a big thumbs up channel को subscribe कर ले new हो तो red color के subscribe बटन पर click कर कर उसके बाजूब में आपको एक bell icon आएगा उसे भी hit करें ताकि जब भी मैं new video upload करूँ आपको notification मिल जाएगा तो चलिए guys मैं आपको next video मिलती हूँ till then take care thanks watching bye bye झाले ले ले लेगाई